Hello friends, welcome to WIT ABOVE PAR। और देखिए नैस्डैक की बुरी हालत होने के बाद में निफ्टी आईटी बहुत जबरदस्त तरीके से नीचे की तरफ सिंक होता हुआ नजर आ रहा है। अभी रिसेंट में जो TCS की वीडियो मैंने आपको बताई थी, दिखाया था उसमें कि इसके प्राइस स्ट्रक्चर में एक ग्रीन कैंडल दिखाई दे रही है। उस कैंडल को एक ट्रैपिंग कैंडल समझिएगा, वहां पर कोई बाइंग एक्टिविटी मत दिखाइएगा क्योंकि स्टॉक प्राइस उसके नीचे जा सकता है। आपने देखा किस तरीके से हेड एंड शोल्डर पैटर्न का breakage Nasdaq, Infosys and TCS में हमें देखने को मिला है। इनफैक्ट अगर आप देखें तो ऑल टाइम लो, नया ऑल टाइम लो यहाँ पर INFOSYS ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर दिखाया है। I mean last to last trading session पर, यानी कि 22 सितंबर को दिखाया है 1360 का। तो इन लेवल पर पहुंचने के बाद में ट्रेडर्स को बहुत ज्यादा संभल जाना चाहिए, क्योंकि ये जो लेवल्स हैं या फिर ये जो सिनेरियो है 52 वीक लो लगाने का, ये एक्टिव करता है इन्वेस्टर्स को। इन्वेस्टर्स यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज ढूंढते हैं, लेकिन ट्रेडर्स को यहाँ सतर्क हो जाना चाहिए क्योंकि अगर स्टॉक एक बहुत बड़े डाउन ट्रेंड में है, ऑलरेडी उसका जो प्राइस स्ट्रक्चर है वो डैमेज हो चुका है एंड जो मैक्रो फैक्टर्स है वो भी वहां पर सर्वाइवल के चांसेस नहीं दिखा रहे, तो फिर वहां पर बाय साइड में नहीं बल्कि सेल साइड में अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी चाहिए। तो अगर आप देखें यहाँ पर 58% के आसपास की डिलीवरी परसेंटेज है एंड ये इसीलिए है क्योंकि इन्वेस्टर्स यहाँ पर अब पैसा लगाएंगे। एंड देखिए इन्वेस्टर्स ऐसा नहीं है कि एक ही ट्रेंच में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो स्लोली एंड ग्रेजुअली हर एक गिरते हुए लेवल पर बाइंग करते हैं। इसलिए हमें जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं उनके अंदर हर गिरते हुए लेवल पर डिलीवरी परसेंटेज ज्यादा दिखाई देती है। पर ट्रेडर्स के लिए वही चीज उल्टा काम करती है। ट्रेडर्स को हर बढ़ते हुए प्राइस में मूव बनाना चाहिए और अपना प्रॉफिट का एक चंक वहां से निकाल के एग्जिट कर लेना चाहिए। तो अब मैं पहले आपको दिखाता हूं नैस्डैक का chart. Last video, last video जो मैंने INFOSYS की बना, आपके सामने मैं लेके आया था, उसके अंदर भी मैंने नैस्डैक के अंदर ये वाला चार्ट दिखाया था जहां पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न की फॉर्मेशन हो रही थी और मैंने आपको क्लियरली बताया था कि अगर 11,500 के लेवल ये निकाल देता है डाउनसाइड में, देन एक बड़ी गिरावट आपको नैस्डैक के अंदर देखने को मिल सकती है। आप देखिए नैस्डैक ने इन लेवल को डिसाइसिवली क्रैक किया है और ये अपने अगले सपोर्ट को इंट्राडे में तो क्रैक ऑलरेडी कर चुका है जो 10,000 तकरीबन 900 के हैं। 10,900 को डिसाइसिवली क्रॉस कर चुका है, ब्रीच कर चुका है डाउनसाइड के अंदर, लेकिन क्लोजिंग अभी यहां पर है। लेकिन जिस टाइप का पैटर्न वहां ऑब्जर्व हुआ हुआ है, शायद अभी फर्दर ये अगले सपोर्ट लेवल तक जरूर आता हुआ दिखाई देगा, यानी कि और थोड़ा सा लेग रूम वहां पर नैस्डैक के अंदर है। क्या इसके आरएसआई जिन लेवल पर है इससे नीचे जा पाता है या फिर ये इसके लिए एक डेडलाइन है, इसको हम लोग थोड़ा सा देखने की कोशिश करेंगे प्रायर हिस्ट्री के हिसाब से। तो आप ये देखिए रिसेंट में आपको जनवरी 2022 में नैस्डैक का आरएसआई 23 के लेवल्स पर था, यानी कि हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पर कोई स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक के चांसेस हों, केवल यही चांसेस हो ऐसा नहीं है, ये और फर्दर नीचे तक जा सकता है और भी ज्यादा ओवरसोल्ड टेरिटरी में जाने के बाद में यहाँ पर कोई रिवर्सल आपको देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल इस पर्टिकुलर चार्ट पैटर्न से मुझे ऐसा लगता है कि नैस्डैक के अंदर वीकनेस बनी रहेगी और देखिए ये लाइन भी तभी की मार्क है, ये लाइन भी मैंने अभी तक हटाई नहीं है। उस वक्त तक जब ये मैंने वीडियो बनाई थी तब तक ये आप देखिए तकरीबन 14% डाउन था रिसेंट पीक से। अगर आप आज की सिचुएशन देखें तो साढ़े अट्ठारह परसेंट डाउन है नैस्डैक अपने रिसेंट पीक से जो यहाँ पर है। तो एक बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर ऑलरेडी हो चुकी है। आने वाले टाइम में भी ये जो दौर है जारी रह सकता है, इसलिए आपको थोड़ा सा स्पेसिफिक होके ही यहाँ पर काम करना चाहिए। अब देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ INFOSYS का लिमिटेड, इसमें ऑलरेडी यहाँ पर भी एक बड़ा डैमेज है। INFOSYS की लास्ट वीडियो में मैंने तीन लाइन मार्क करके आपको दिखाया था, रिसेंट सपोर्ट, then फिर उसके आगे का सपोर्ट, एंड then फिर फार अगर और इसके नीचे निकलता है तो फिर थर्ड सपोर्ट भी मैंने आपको बताया था। एंड यहाँ पर भी कंडीशन वही ऑब्जर्व हो रही थी, देखिए जैसे नैस्डैक पे हो रही है, हेड एंड शोल्डर पैटर्न की फॉर्मेशन थी, ये नेकलाइन थी। नेकलाइन अगर ब्रेक होनी थी तो फिर पहला सपोर्ट था 1365 का, जहां पर क्लोजिंग दी है, तो ये ब्लू लाइन जो है पहला सपोर्ट था। एंड एग्जैक्टली अभी स्टॉक प्राइस यहीं पर आकर क्लोज होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये अगर ब्रीच होगा तो अगले जो सपोर्ट लेवल टू है वो है हमारे पास में देखिए यहाँ पर 1315 के, और अगर ये भी ब्रीच हो जाते हैं तो सपोर्ट थ्री जो है वो प्रीवियसली हमारे पास में कहां से आता हुआ दिखाई दे रहा है, बारह सौ पैंतालीस रुपए तक का। तो 1245 रुपीस तक के लेवल अभी भी आपको इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं, ये मत भूलिएगा। अब यहाँ पर देखिए हम लोग यहाँ पर भी कुछ टेक्निकल डेटा लेते हैं, टेक्निकल इंडिकेटर्स की मदद लेते हैं, वॉल्यूम्स को देखते हैं तो क्या शो हो रहा है कि जब से इसने इस नेकलाइन को ब्रेक किया है तब से यहाँ पर सेल साइड के जो वॉल्यूम्स हैं वो बहुत तेजी से बढ़े हैं। ठीक है, आप ये देखिए कितने बड़े बड़े बास हैं एंड अभी भी पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन से प्रोग्रेसिव आपको वॉल्यूम्स दिखाई दे रहे हैं, जो क्लियरली बता रहे हैं कि यहाँ पर सेलर्स का जो डोमिनेशन है वो काम कर रहा है। और पर्टिकुलर लास्ट ट्रेडिंग सेशन की अगर आप बात करें तो क्लियरली यहाँ पर भी एक वीकनेस, साइन ऑफ वीकनेस दिखाई दे रहा है। किस तरीके से ग्रेवस्टोन डोजी कैंडल की फॉर्मेशन है एक डाउन ट्रेंड के बाद में, जो क्लियरली दिखा रही है कि बायर्स के लिए कोई चांस नहीं है, सेलर्स यहाँ पर आकर रुके जरूर है। Let's see कितना टाइम यहाँ पर बायर्स होल्ड कर पाते हैं इस पर्टिकुलर लेवल पर, अदरवाइज ये पूरी तरीके से नीचे निकलने के लिए तैयार यहाँ से दिखाई दे रहे हैं। अब यही चीज अगर हम लोग आरएसआई के हिसाब से देखें तो आरएसआई के लेवल इस वक्त 32 के लेवल्स पर है। इनकेस अगर आरएसआई देखिए फर्दर और नीचे की तरफ खिसकता है, जैसे प्रीवियसली आप ये यहाँ पर देखेंगे नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को ऑलमोस्ट 20 के लेवल पर आ गया था, पूरी तरीके से ओवर सोल्ड की जोन में पहुंच गया था। तो अभी भी इसके पास यहाँ पर एक अच्छा खासा लेग रूम है, यानी कि ओवर सोल्ड पर ये जा सकता है, यानी कि और भी गिरावट हो सकती है। तो मेरा मानना तो ये है कि यहाँ पर अगर आपने इस एरिया में कहीं पर भी पोजीशन बनाई हो तो स्टॉक से लीजिए एग्जिट, और आपको सेल साइड में अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी चाहिए। अगर ये इन क्लोजिंग लेवल के नीचे निकलता है, ये जो ब्लू लाइन है, तब आपको यहाँ पर सेल करके चलना चाहिए। पहले टारगेट आपके तेरह सौ पंद्रह रुपए के होंगे, दूसरे टारगेट आपके बारह सौ पैंतालीस रुपए के होंगे। और ये जो कंडीशन है ये हो सकता है आपको सितंबर मंथ के अंदर भी आते हुए दिखाई दे जाए, क्योंकि अब जो लास्ट वीक ऑफ सितंबर हमारे पास बचा हुआ है उसके अंदर और वीकनेस होने के चांसेस हैं। तो let's see कि कहां पर बॉटम बनता है। हालांकि बहुत बड़ी डाउनसाइड की अभी उम्मीद नहीं है जिस तरीके से INFOSYS ने अभी तक काम करके दिखाया है, क्योंकि बहुत ज्यादा ओवरसोल्ड हो चुका है। स्विंग्स के बाद में भी ओवरसोल्ड हो चुका है। और अगर आप देखें इसके जो हाई पीक बने हुए हैं यहाँ पर अप्रैल के अंदर, मार्च अप्रैल में, वहां से भी अगर आप देखेंगे तो बहुत ज्यादा ओवरसोल्ड है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि इतना नीचे और चला जाएगा, लेकिन 1245 के जो नियरेस्ट लेवल है यहां तक ये डेफिनेटली जा सकता है कुछ और ट्रेडिंग सेशन के अंदर। तो एटलीस्ट यहां तक के लिए तो आपको अभी सेल साइड के अंदर ही अपॉर्चुनिटीज देखनी चाहिए। तो this is all about the Infosys, जिस तरीके से यहाँ पर सिचुएशंस दिखाई दे रही है। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। देखिए वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और इससे ठीक पहले टाटा स्टील के ऊपर मैंने वीडियो डाली है कि एमलगमेशन के बाद में सात कंपनी के मर्जर के बाद में क्या टाटा स्टील के अंदर आपको कोई फर्दर पोजीशन बाय साइड में बनानी चाहिए या नहीं, वो वीडियो भी आप जाकर जरूर चेक कर सकते हैं। मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगले स्टॉक स्पेसिफिक वीडियो में। Till then thank you, bye bye.